कैसे हो बच्चों? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो RKS Tutorial में आपका हार्दिक स्वागत है बच्चों। और चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और पहली बार आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें। देखिए बच्चों, आज trigonometry पढ़ाने जा रहे हैं।
जब दो कोणों का योग, दो कोणों का योग कितना हो जाएगा बच्चों? 90 डिग्री हो तो उसे पूरक कोण, पूरक कोण कहते हैं, पूरक कोण कहते हैं बच्चों। मतलब क्या हो गया, अगर दो कोण ए और कोण बी हो तो कितना सम होगा बच्चों? 90 डिग्री होगा। ये बात समझ में आया कि दो कोण का योग अगर 90 डिग्री हो तो इसे पूरक कोण कहते हैं, Complementary Angle कहते हैं बच्चों। अब जो है जैसे कि अब हम लोग देखते हैं कि Complementary Angle जो है बच्चों राइट एंगल ट्रायंगल में किस तरह से हम लोग को एक रेशियो देता है। एंगल लेते हैं हम लोग, एक ट्रायंगल लेते हैं बच्चों, राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं बच्चों, एक राइट एंगल ट्रायंगल लेते हैं, समकोण त्रिभुज लेते हैं। ये क्या है बच्चों? समकोण त्रिभुज, ये समकोण त्रिभुज है बच्चों, राइट एंगल ट्रायंगल। अब अगर ये कोण हम लोग ले लेते हैं ए, ई ले लेते हैं बी, ये सी, यानी ए बी सी, ए एंगल कितना आ जाएगा? ए, ये कितना है? 90 डिग्री है, तो ए एंगल कितना आ जाएगा बच्चों? ए 90 है तो ये दोनों का सम भी 90 होगा कि तीनों कोण का योग 180 डिग्री, तो ये कितना आ जाएगा? 90 माइनस ए, ई वाला एंगल 90 माइनस ए हो जाएगा। तो ये दोनों कोण आपस में क्या है? पूरक कोण है, दोनों को ऐड करेंगे तो कितना बनेगा? 90 डिग्री। आप देखिए अब हम लोग यहाँ पे लेते हैं साइन ए, साइन ए बच्चों साइन ए क्या हो जाएगा? साइन ए हो जाएगा लंब बटे कर्ण। लंब इसका कितना है? B C, B C by A C, कोई दिक्कत नहीं है, इक्वेशन वन। अब हम लोग लेते हैं इस एंगल के रिस्पेक्ट में बच्चों, इस एंगल के रिस्पेक्ट में हम लोग लेते हैं, क्या लेंगे हम लोग वहाँ, वहाँ पे बच्चों हम लोग ले लेंगे कॉस, कॉस लेते हैं, cos 90 minus A, cos 90 minus A इस एंगल के रिस्पेक्ट में लेते हैं बच्चों, तो क्या हो जाएगा? आधार बटे कर्ण, आधार क्या हो जाएगा बच्चों? B C, B C by A C, equation दो। अब देखिए बच्चों इक्वेशन वन और इक्वेशन टू में क्या आ रहा है? B C by A C, B C by A C, दोनों इक्वल होगा कि नहीं होगा? इक्वेशन वन और टू से क्या हो जाएगा बच्चों? इक्वेशन वन और टू से, इक्वेशन वन और टू से क्या हो जाएगा कि कॉस 90 माइनस ए बराबर साइन ए। ये बात समझ में आया बच्चों? ये प्रूफ हो गया कॉस 90 माइनस ए बराबर साइन ए। इसी तरह से सब प्रूफ हो जाएगा कि साइन 90 माइनस ए बराबर cos A, tan 90 minus A बराबर cot A, cosec 90 minus A बराबर सेक ए। इस तरह सारा प्रूफ हो जाएगा। तो इसी का हम लोग एप्लीकेशन करने वाले हैं एक्सरसाइज 8.3 में बच्चों। तो देखते हैं। तो बच्चों ये बात समझ में आया, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू से दोनों इक्वल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? कॉस 90 माइनस ए बराबर साइन ए। ये दोनों क्या हो गया? Complementary Angle का रिलेशन देखिए किस तरह बना है। ये Complementary Angle 90 माइनस ए और ये दोनों Complementary Angle है, तो क्या रिलेशन बना? कॉस 90 माइनस ए बराबर साइन ए। इसी तरह से सारा है वो लिख देते हैं, फिर हम लोग इसका सवाल बनाते हैं। तो बच्चों Complementary Angle, पूरक एंगल से जो रिलेशन निकला वो क्या निकला? वो निकला कॉस 90 माइनस ए बराबर sine A. Similarly sine 90 minus A बराबर कॉस ए।
Tan 90 minus A बराबर कॉट ए। उसी तरह से cosec cosec 90 minus A बराबर सेक ए और sec 90 minus A, sec 90 minus A बराबर कॉसेक ए। बच्चों इस तरह से हम लोग इसको प्रूफ कर सकते हैं। जैसे एक प्रूफ करके देखा है, ऐसे इसको प्रूफ कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम लोग एक्सरसाइज 8.3 का कुछ सवाल बनाते हैं। देख तो देखिए बच्चों, ये सवाल क्या है, sine 18 by cos 72। क्या करना है, इसका वैल्यू निकालना है, का मान निकालें। बच्चों इसका मान निकालना है, कैसे निकलेगा देखिए। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर क्या करेंगे बच्चों कि यहाँ 18 है, यहाँ 72 है, दोनों का सम कितना है देखिए 90 डिग्री है, यानी क्या है Complimentary Angle है। तो एक को चेंज कर देंगे, साइन को चेंज कर देते हैं, तो क्या लिख सकते हैं हम लोग यहाँ 90 माइनस 72, 90 माइनस 72 18 डिग्री आ जाएगा, और नीचे कॉस 72 डिग्री, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हो जाएगा बच्चों, sine 90 minus theta cos theta, cos 72 by cos 72, ये कट गया 1, इसका आंसर आ गया 1। ये बात समझ में आया होगा, ये बात समझ में आया होगा बच्चों। अब हम लोग नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए बच्चों क्या सवाल है, cos 48 minus sine 42, दोनों का सम कितना है देखिए, ये दोनों का सम कितना है 90 डिग्री है, 48 प्लस 42 90 डिग्री यानी Complimentary Angle है। तो इसको एक को चेंज करना पड़ेगा, तो क्या करना पड़ेगा देखिए, इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, कॉस 48 को क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस 42 लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। इसको इसमें माइनस करेंगे तो 48 ही आएगा, माइनस साइन forty two degree, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो कॉस नाइन्टी माइनस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, sine theta, sine forty two minus sine forty two, ये दोनों कट जाएगा, माइनस प्लस कट गया, कितना हो गया बच्चों, जीरो। ये बात समझ में आया होगा। तो इस तरह से Complementary Angle को हम लोग एक को चेंज करके बना सकते हैं। अब हम लोग और सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए बच्चों, क्या है ये सवाल, proof that tan forty eight, tan twenty three, tan forty two और tan sixty seven equal to one, ये प्रूफ करना है। तो बच्चों ये सवाल कैसे बनेगा, तो हम लोग Complementary Angle को ढूंढना पड़ेगा। Complementary Angle कहाँ बनता है, तो फोर्टी एट और फोर्टी टू ये दोनों मिलके नाइन्टी होता है, और ट्वेंटी थ्री और सिक्सटी सेवन मिलके नाइन्टी हो जाता है। तो ये दोनों को पेयर बनाएंगे और ये दोनों को पेयर बनाएंगे Complementary को। तो देखते हैं कैसे होगा। टेन फोर्टी एट इसको इधर ले आएंगे, फोर्टी टू को एक साथ रखेंगे, टेन फोर्टी टू और टेन ट्वेंटी थ्री और टेन सिक्सटी सेवन, ये पेयर बन गया। अब एक को बदल देंगे बच्चों हम लोग, क्या बदलेंगे, टेन फोर्टी एट, यहाँ क्या लिख सकते हैं हम लोग, tan ninety minus forty eight, tan ninety minus forty eight तो हो जाएगा tan ninety minus forty eight, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू के बराबर। और यहाँ पे बच्चों टेन ट्वेंटी थ्री, यहाँ क्या लिख सकते हैं हम लोग, tan ninety minus twenty three, तो सिक्सटी सेवन आएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। आप देखिए tan forty eight, tan ninety minus theta बराबर cot theta, cot forty eight, tan twenty three और ये कितना आ जाएगा, टेन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, कॉट ट्वेंटी थ्री, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। अब क्या हो जाएगा, टेन फोर्टी एट गुना one by tan forty eight, फिर ये क्या है, टेन ट्वेंटी थ्री गुना one by tan twenty three, एक कट जाएगा, एक कट जाएगा, वन वन, तो वन हो गया प्रूफ। कहीं कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। ये Complementary Angle का एप्लीकेशन है। तो समझ गए तो एक सवाल बनाए काफ़ी है, नहीं समझे तो हज़ार सवाल बनाने से भी कोई लाभ नहीं है बच्चों। तो ये बात समझ में आया होगा।
तो बच्चों ये समझ में आया होगा, tan forty eight into tan forty two twenty three, इसको बदल दिए, Complementary Angle चेंज कर दिए, ये cot forty eight cot twenty three आया, इसको बदल दिए, टेन थीटा बराबर वन बाई कॉट थीटा या कॉट थीटा बराबर वन बाई टेन थीटा, तो कॉट थीटा को वन बाई टेन थीटा, यहाँ भी कॉट थीटा को वन बाई टेन थीटा, ये ये कट गया, ये कट गया, वन, ये प्रूफ हो गया बच्चों, ये बात समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं हम लोग। देखिए बच्चों ये सवाल है फोर नंबर 8.3 का, यदि टेन ए बराबर कॉट बी तो सिद्ध कीजिए कि A plus B equal to ninety degree. कैसे इसको प्रूव करेंगे बच्चों? तो देखिए कैसे इसको प्रूव करेंगे, तो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, टेन ए बराबर कॉट बी, ये दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बच्चों इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, टेन ए बराबर कॉट बी को क्या लिख सकते हैं, Complementary Angle के अकॉर्डिंग क्या लिख सकते हैं हम लोग इसको, टेन नाइन्टी माइनस बी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। अब यहाँ भी टेन है, यहाँ भी टेन है, तो इसका मतलब ए और ए बराबर होगा, तो क्या इतना हो जाएगा, ए बराबर नाइन्टी माइनस बी, और बी को इधर लेंगे तो ए प्लस बी बराबर नाइन्टी डिग्री। ये प्रूफ हो गया बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है, ये बात समझ में आया होगा, एग्जाम में आता है। तो बच्चों आप लोग को आज का क्लास बहुत अच्छा लगा होगा, उम्मीद है। तो लाइक कीजिए, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और वीडियो जब डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।